Hello hello India, Hindustan, Bharat, हमारा मुल्क, प्यारा मुल्क। तो मैं सैयद मोइनुद्दीन हमेशा की तरह आप लोगों के सामने फिर से एक बार हाजिर हूँ, लेकिन आज कुछ और और अनोखा एक सुनहरा मौका आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ। और ये अनोखा और सुनहरा मौका जो है वो भी यूनिट्स की स्ट्रिंग technology इंक कंपनी की तरफ से ही है। जैसे कि आप लोगों ने जितना प्यार और सहयोग और अपना योगदान uSky के लिए दिया था, उसी तरीके से ये एक नया प्रोजेक्ट है और ये भी बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट और प्रोजेक्ट है जो कि लोगों की जिंदगी के साथ साथ आने वाली पीढ़ियों के लिए भी बहुत ही बेहतरीन एक अ, अ, अजूबे की तरह काम करेगा। तो चलिए, हमेशा की तरह मैं मैं सैयद मोइनुद्दीन दिलवालों की दिल्ली से आप लोगों के सामने फिर से एक बार हाजिर हूँ। और आज का ये नया प्रोडक्ट क्या है उसके बारे में भी जानते हैं और इसके फायदे क्या-क्या हैं वो भी जानते हैं और ये किस तरीके से हमारी जिंदगी को बदलने वाला है और साथ ही साथ हमारे एक पर्यावरण को कितने अच्छे तरीके से रखने वाला है उसके बारे में भी जानकारी हासिल करते हैं। तो SKYworld कम्युनिटी के आज की खूबसूरत शाम SKYworld कम्युनिटी के नाम, जैसे कि मैंने अपना तारुफ आप लोगों को परिचय दे दिया है। मेरा नाम है सैयद मोइनुद्दीन। मैं एक अध्यक्ष एवं नेता के रूप में एस डब्ल्यू सी में काम कर रहा हूं और अपने प्यारे मुल्क भारत, हिंदुस्तान, india को रिप्रेजेंट करता हूं on behalf of S W C. तो चलिए, आज का जो इवेंट क्या है उसके पर्पस के बारे में भी मैं आपको बता देता हूं। आज का भी इवेंट, जैसे कि मैंने बताया कि ये भी एक अनोखा और सुनहरा मौका आप लोगों के सामने लेकर आ रहा है और ये हमारी जिंदगी के साथ साथ हमारे आने वाली पीढ़ियों की जिंदगी को भी बेहतर बनाने वाला प्रोडक्ट और प्रोजेक्ट है। तो प्रेजेंटेशन का एक छोटा सा ओवरव्यू है। ये प्रोजेक्ट का नाम है uTerra प्रोजेक्ट, जिसे हम लोग अभी हाल फिलहाल सपोर्ट कर रहे हैं। बिल्कुल uSky की तरह ही ये भी यूनिट्स की स्ट्रिंग technology का ही एक नया प्रोजेक्ट और नया प्रोडक्ट है। तो uTerra, uTerra का एक्चुअली मतलब क्या है? कई लोग मुझे सवाल कर रहे थे कि uTerra है क्या। एक्चुअली you जो है यूनिट्स की जी का जो नाम का जो पहला अक्षर है वो वहां से लिया गया है और साथ ही साथ टेरा मीन्स रशिया की लैंग्वेज में ये earth को कहते हैं, मतलब जमीन, भूगोल या फिर आप जो भी कहिए भूमि, उसको टेरा कहते हैं रशियन लैंग्वेज में। तो इसीलिए इसको बहुत ही शॉर्ट में uTerra नाम दिया गया है ये प्रोजेक्ट और प्रोडक्ट को। तो uTerra क्या है, जैसे कि मैंने बताया है कि ऐसे उत्पाद पेश, एक ऐसा उत्पाद पेश करता है जो भूमि की कमी की समस्या के सॉल्यूशन, भूमि की समस्या का एक सॉल्यूशन प्रदान करता है। वो सॉल्यूशन क्या है उसके बारे में हम जानेंगे आराम से। 2021 के लिए फर्टिलाइजर का जो मार्केट था, वो आकार जो साइज था वो 200 बिलियन डॉलर का था। तो सोचिए 2024 या फिर आने वाले वर्षों में कितनी ज्यादा डिमांड हो सकती है इसकी। फर्टिलाइजर की जो वैश्विक मांग जो है वो खाड़ी क्षेत्र में, कहने का मतलब है जो बंजर जमीन जैसे कि मिडिल ईस्ट वगैरह में, वहां पे बहुत ज्यादा हाईली डिमांडेड है, में उत्पादन के वृद्धि को प्रेरित करती है। तो यहाँ पे एक छोटा सा हम लोगों ने ग्राफ के जरिए से आप लोगों को समझाने की कोशिश करी है।
कि अफ्रीका में जो है सात प्रतिशत इसकी डिमांड है, नॉर्थ अमेरिका में पंद्रह प्रतिशत इसकी डिमांड है, साउथ अमेरिका में इक्कीस प्रतिशत इसकी डिमांड है, एशिया में देख सकते हैं आप पच्चीस प्रतिशत तक इसकी बहुत ही ज्यादा डिमांड है uTerra की, ये मतलब ये फर्टिलाइजर की। तो ये फर्टिलाइजर का बाजार क्या है वो भी थोड़े से उसके ऊपर भी एक नजर डाल लेते हैं। ये पूर्वानुमान के सॉरी पूर्वानुमानों के अनुसार ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर जो है कि प्लांट्स, पशु और खनिज आधारित की मात्रा के वृद्धि में एक बढ़ोतरी देखी जा सकती है इसको इस्तेमाल करने से। दुनिया ऐसे उत्पादों की ओर बढ़ रही है तो जो कि अधिक सुरक्षित और स्वास्थ्यवर्धक और सभी आवश्यक माइक्रो ऑर्गेनिज्म से भरपूर है ये प्रोडक्ट। uTerra biohumus क्या है? ये भी एक फर्टिलाइजर ही प्रोडक्ट है। ये एक नेचुरल ऑर्गेनिक सॉइल अमेंडमेंट है जो विशेष प्रकार के केंचुओं द्वारा ये सावधानी पूर्वक चयनित जैविक कचरे को प्रोसेस करके प्राप्त किया जाता है। इसमें प्लांट्स की वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक खनिज, एंजाइम, विटामिन, साथ ही माइक्रो और माइक्रोएलेमेंट्स की एक पूरी श्रृंखला इसमें शामिल है। तो सोचिए कितने सारे नेचुरल और ऑर्गेनिक चीजों को मिलाकर ये फर्टिलाइजर को बनाया गया है और ये कितने अच्छे तरीके से सब्जियां, फल, फ्रूट वगैरह को कितनी अच्छी एक सेहतमंद हमें चीजें मिल सकती हैं प्लांट्स के साथ साथ। तो uTerra biohumus क्या है तो उसके बारे में थोड़ी सी और थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। ये जो है एनवायरमेंटल एनवायरमेंटली फ्रेंडली फसल की गारंटी देता है biohumus और बेनिफिशियल माइक्रो ऑर्गेनिज्म और एंजाइमों की नेचुरल एक्टिविटी को उत्तेजित करता है। मतलब उसमें बढ़ोतरी देखी जा सकती है, जो एक्टिविटी होती है प्लांट्स वगैरह की, उसमें एक नेचुरल तरीके से आप एक सेहतमंद पौधों को आप हासिल कर सकते हो। ये प्लांट्स की इम्यूनिटी को मजबूत करता है और डिग्रेडेड भूमि की, मतलब जो जमीन उत्पाद नहीं कर पाती अच्छे तरीके से, वहां पे खेती नहीं कर पाते हैं बंजर होने की वजह से, केमिकल ज्यादा उन जमीन में डालने की वजह से, या फिर गंदा पानी वहां से ज्यादा बहने की वजह से क्या होता है, जमीन के अंदर की जो एलिमेंट्स होते हैं मर चुके होते हैं, तो उसमें जो है वो इम्यूनिटी बढ़ाती इम्यूनिटी बढ़ाता है ये biohumus फर्टिलाइजर। भूमि की फर्टिलिटी को बहाल करता है। किसी भी कंसंट्रेशन और किसी भी सॉइल पर पूरी तरह से हानि हानि रहित है। कहने का मतलब है ये वो एक, एक हिसाब से प्रोटेक्शन देता है और हानि रहित है। कहने का मतलब है ये ये उतनी हार्म नहीं है, ये उतना हार्मफुल प्रोडक्ट बिल्कुल भी नहीं है। और ये सौ प्रतिशत ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है। ये आप बेझिझक बगैर डरे आप आराम से इस फर्टिलाइजर को इस्तेमाल कर सकते हैं।
uTerra सॉइल एलिक्सिर ये भी एक उसी में आता है, uTerra में ही। जो अभी मैंने बताया वो यू, uTerra biohumus है और ये uTerra सॉइल एलिक्सिर है। ये लिक्विड फॉर्म में आता है, वो थोड़ा सा सॉलिड फॉर्म में आता है। ये एक बायोलॉजिक सॉरी हाँ ये एक बायोलॉजिकली एक्टिव प्लांट फ़ूड है, जिसे, जिसमें ह्यूमिक एसिड फल्विक एसिड और ह्यूमिक के <clears throat> ये घुलनशील लवण साथ ही एग्रोनॉमिकली वैल्यूएबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म की पूरी श्रृंखला उनकी उच्च कॉन्सेंट्रेशन के साथ होती है। तो सोचिए इसमें भी बहुत ही ज्यादा प्रोसेसिंग के लिए टाइम लिया है, बहुत ही ज्यादा ऑर्गेनिक नेचुरल चीजों को, जिसमें यहाँ पे जैसे कि बताया गया है कि ये ह्यूमिक एसिड, फल्विक एसिड और ह्यूमिक के ये घुलनशील लवण वगैरह, ये ये सारे मिक्सचर्स इसमें मिला के इसको लिक्विड फॉर्म में ये क्रिएट किया गया है। बहुत ही अच्छा नेचुरल और बहुत ही सेफ फर्टिलाइजर है लिक्विड फॉर्म में। uTerra एलिक्सिर कैसे बनाया जाता है यहाँ पे देखिए, उसको क्या क्या चीजें इसमें रॉ मटेरियल डाली जाती हैं। uTerra सॉइल एलिक्सिर के लिए ये बेनिफिशियल केयरफुली सेलेक्टेड एरोबिक और एनारोबिक तत्वों का उपयोग करके बनाया गया है, जिसके विकास के लिए आर्थरस न्यूट्रिशन फॉर्मूला अप्लाई किया जाता है। कच्चे माल क्या क्या हैं इसमें वो भी थोड़ा जान लेते हैं, उस पर भी एक नजर डाल लेते हैं। ये ब्राउन कोल और अरे ब्राउन कोल, उसके बाद मोलासेस और शहद और biohumus और अतिरिक्त ऑर्गेनिक एलिमेंट्स, बहुत ये सारी चीजें इसमें रॉ मटेरियल डाल के इसको एक सॉइल एलिक्सिर बनाया गया है। uTerra एलिक्सिर प्राप्त करने के स्टेजेस क्या क्या है, मतलब एक अगर एक कम से कम एक लीटर uTerra सॉइल एलिक्सिर को अगर हमें बनाना है तो वो किन किन स्टेजेस से गुजरता है, वो सारे स्टेजेस को यहाँ पे दिखाया गया है। पीट मतलब कोयला की आपूर्ति और ह्यूमिक एसिड का एक्सट्रैक्शन, ये कॉम्पोजिशन का ऑप्टिमाइजेशन, एसिडिटी लेवल का करेक्शन और उसके बाद बैक्टीरियल इनोक्यूलेंट का क्या है इंट्रोडक्शन, उसके बाद सॉइल एलिक्सिर में प्रोसेसिंग। ये कम से कम पाँच स्टेजेस से गुजर के कम से कम एक लीटर सॉइल एलिक्सिर बनता है फर्टिलाइजर। uTerra एलिक्सिर की इस्तेमाल करने से हमें क्या क्या फायदे होते हैं उसके बारे में भी एक थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं, वरना कई बार क्या होता है ना कि नया फर्टिलाइजर है, पता नहीं इसमें प्लांट्स को तो सेहत मिल जाती है, उससे निकलने वाले फल फ्रूट सब्जियाँ किस तरीके के होंगे, कितने हार्मफुल होंगे, हम इस्तेमाल कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, बहुत सारे सवाल होते हैं। तो उन सारे सवालों का भी जवाब हमारे पास मौजूद है। ये कृषि सबसे पहला जो है कृषि उत्पादों की उत्पादकता एवं क्वालिटी में वृद्धि होती है और उसके बाद प्लांट्स की वृद्धि और विकास को तेज करता है।
सॉइल की फर्टिलिटी को रिस्टोर और सॉरी रिस्टोर और बनाए रखता है। कई बार क्या होता है ना, एक फसल उगाने के बाद एक मिट्टी की क्या होता है, एक फर्टिलिटी कम हो जाती है या फिर उसका पीएच लेवल कम हो जाता है, तो उसको जो है स्टैंडर्डाइज रखता है और साथ ही साथ क्वालिटी बनाए रखता है। मिट्टी के पीएच, जैसे कि मैंने बताया कि मिट्टी का पीएच एक होता है, एक साइंटिफिकली एक एक कैलकुलेशन होता है, उसको पीएच कहा जाता है, को कंट्रोल और सामान्य रखता सामान्य करता है। और उसके बाद एक और इसका छठा फायदा, सॉरी पांचवा जो फायदा जो है, प्लांट्स को बीमारियाँ और पेस्ट से बचाता है। ये सबसे बहुत बड़ा एक एक्यूट प्रॉब्लम है, जितने भी हमारे किसान भाई हैं या फिर बहनें हैं उनको पता है ये सबसे बड़ी समस्या होती है ये बीमारी और प्लांट्स के जो ऊपर जो पेस्ट बैठते हैं बहुत ज्यादा डैमेज करते हैं, उन चीजों को भी कंट्रोल करता है। तो आइए अब हम थोड़ा सा uTerra उत्पादों के प्रॉफ इसमें लाभ क्या क्या है उसके बारे में भी जान लेते हैं। इससे हमें फायदा क्या क्या होता है वो भी थोड़ा जानना जरूरी है, क्योंकि इस्तेमाल तो हम कर लेंगे लेकिन उसके फायदे क्या क्या है वो भी जानना जरूरी है। कच्चे माल के रूप में केवल नेचुरल इंग्रेडिएंट्स का उपयोग करना। देखिए, देखने में तो रॉ मटेरियल है लेकिन बहुत ही नेचुरल तरीके से इसमें इंग्रेडिएंट्स आपको मिलेंगे। और ह्यूमिक एसिड के सभी लवण सभी लवणों और एग्रोनॉमिकली वैल्यूएबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एक पूरी श्रृंखला इसमें उपस्थित है। तो सोचिए आप, कई बार क्या होता है, ये सारे एलिमेंट्स को हासिल करने के लिए आपको कम से कम चार से पांच प्रोडक्ट को मिक्स करना होता है फर्टिलाइजर में, लेकिन हम हमारे यहाँ पे एक फर्टिलाइजर में ये सारे एलिमेंट्स आपको मिल जाएंगे। और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की ये <clears throat> संतुलित सामग्री, ये बैलेंस करके ये सारी चीजों को इसमें मिलाया गया है। उत्पादन नॉन हजार्डस है, लो हजार्डस, ये पदार्थों की श्रेणी में आता है जो ज्यादा, जैसे कि ये लो हजार्डस, ये थोड़ा सा ज्यादा हाईली टेक्नोलॉजिकल टर्म हो गया, मैं आपको नॉर्मल इसमें समझाता हूँ। ये हजार्डस क्या होता है, कई बार क्या होता है, डैमेज करना या फिर हार्मफुल होना या फिर जो खतरा ज्यादा होता है उस खतरे का बिल्कुल ही बहुत ही कम स्तर में इसको माना गया है। इन फर्टिलाइजर का कोई एनालॉग नहीं है, क्योंकि इन्हें बनाने के लिए क्या क्या चीजें इस्तेमाल की गई हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। केंचुओं की एक अलग प्रजाति को पाला गया था, मतलब इसको जब बना बनाया जा रहा था तो पहली बार इसको किस तरीके से प्रोसेस किया गया, क्या क्या चीजें इसमें इस्तेमाल हुई, वो चीज यहाँ पे बताई गई है आप लोगों की एक कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए और साथ ही साथ आपको बेफिक्र होकर ये प्रोडक्ट इस्तेमाल करने के लिए। आर्थरस न्यूट्रिशन फार्मूला विकसित किया गया है इसके अंदर। और उसके बाद ग्रह के पांच महाद्वीपों के 105 ये इकोलॉजिकल क्लिनिक क्षेत्रों से बेलारूस के वितरित उपजाऊ अछूती भूमि के सॉरी अछूती भूमि से एक सॉइल बैंक एकत्र किया गया है। कहने का मतलब है पाँच अलग अलग महाद्वीपों से 105 इकोलॉजिकल क्लिनिकल क्षेत्र वहाँ पे, मतलब अलग अलग पाँच महाद्वीपों से 105 अलग अलग जगहों से बेलारूस की पर्टिकुलरली उसी जगह से उपजाऊ जहाँ पे अचूत जहाँ पे किसी भी तरीके का उत्पादन नहीं हुआ हो लेकिन अच्छी वहाँ पे हरियाली हो, वैसी जगहों से ये सॉइल को लिया गया है। और वो भी ऐसी सॉइल को लिया गया है जहाँ पे रिवर बैंक्स कहते हैं। कहने का मतलब जहाँ पे दरिया वगैरह बहते हैं, नदी वगैरह बहती है, उसके किनारों को रिवर बैंक्स कहते हैं। तो वहाँ से ये मिट्टी को, जो अछूती मिट्टी है, कहने का मतलब है जिसको सौ वर्जिन सॉइल भी कहा जाता है, वहाँ पे किसी भी तरीके का उत्पादन नहीं हुआ है, ना ही उस भूमि को किसी भी तरीके की खेती वगैरह के लिए इस्तेमाल किया गया है, उसको वर्जिन सॉइल या फिर अछूती भूमि कहा जाता है। तो चलिए ये प्रोडक्ट को किन किन तरीके से टेस्ट करके इसको सर्टिफाई किया गया है वो भी जान लेते हैं। ये है सर्टिफिकेशन कहाँ कहाँ से मिला है। ये है biohumus के लिए जो सर्टिफिकेट मिला है उसका यहाँ पे नंबर दिया गया है डेट के साथ, और uTerra सॉइल एलिक्सिर के लिए जो सर्टिफिकेट मिला है वो भी यहाँ पे सर्टिफिकेट के साथ और दिनांक वगैरह दिया गया है। uTerra, uTerra ओएसिस, उसके बाद प्लांट्स के लिए liquid organic liquid organic complex fertilisers का भी ये यहाँ पे सर्टिफिकेट का नंबर और किस में आ, किस ईयर में, कौन से आ, वर्ष में इसको सर्टिफाई किया गया है वो भी यहाँ पे डिटेल आप देख सकते हो। ये देखिए इतनी सारी डिटेल कोई भी कंपनी, कोई भी प्रोडक्ट या फिर प्रोजेक्ट नहीं देता है। ये हम आप लोगों को इतना इन डेप्थ डिटेल, इतनी सारी जानकारी क्यों दे रहे हैं, ताकि जब आप प्रोडक्ट खरीदो या फिर इस प्रोजेक्ट में आप निवेश करो तो आपको पूरी पूरी तसल्ली हो कि हाँ मैंने एक सही चीज के लिए सही जगह पे पैसा लगाया जो कि मेरे साथ साथ या फिर आ, आप एक आ, बड़े लेवल पे सोचोगे तो हमारे साथ साथ हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए भी बहुत ही बेहतर फायदेमंद प्रोडक्ट और प्रोजेक्ट को हम लोगों ने सहयोग दिया है और योगदान दिया है। इस तसल्ली के लिए दिखा रहे हैं हम लोग। क्वालिटी रिपोर्ट इनके द्वारा प्रदान की गई है, जो कि देखिए ये हर प्रोडक्ट की ना क्वालिटी चेकिंग होती है। तो क्वालिटी चेकिंग कहाँ कहाँ से है, कौन से महाविद्यालय से या फिर विश्वविद्यालय से इसको सर्टिफाई किया गया है, इसको अप्रूवल मिला है, वो भी यहाँ पे लिखा गया है। R U E institute of soil science and agrochemistry उस यूनिवर्सिटी से मिला है, और साथ ही साथ स्टेट साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन बेलारूस की national academy of science का इंस्टीट्यूट ऑफ एनवायरमेंटल मैनेजमेंट, ये यूनिवर्सिटी से भी इनको क्वालिटी सर्टिफाई किया गया है। और उसके बाद बेलारूस की chamber of commerce and industry, तो सोचिए इतने बड़े बड़े इंडस्ट्री और यूनिवर्सिटी से इसको सर्टिफाई किया गया है।
सॉरी क्वालिटी रिपोर्ट इसको दिया गया है। uTerra उत्पादों की मांग अ, क्या है, कितनी है, उसके बारे में भी हम थोड़ा जान लेते हैं और क्यों है उसका भी यहाँ पे डिटेल बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे दिया गया है। ये है खेत पर, जैसे कि मैंने कहा कि खेती बाड़ी में भी इसको बहुत अच्छे तरीके से निडर होके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके फायदे और क्या क्या चीजें हैं, रॉ मटेरियल्स वगैरह मैंने आपको पहले बता दिया। चलिए अब इसके फायदे मैं आपको बता देता हूँ, इसको इस्तेमाल करने से फायदे क्या क्या हो सकते हैं। अपनी पर्सनल जरूरतों के लिए ये अ, स्वस्थ और स्वादिष्ट सब्जियाँ, फल और जामुन उगाए जा सकते हैं। निजी खेती में ये देखिए बड़े स्तर पे होता है, जैसे कि स्टेट लेवल पे जो खेती बाड़ी होती है वहाँ पे होता है खेत पर। अभी जो यहाँ पे निजी खेती क्या होती है, निजी खेती क्या होता है, कभी कई बार घर के अंदर छोटा सा लॉन बना होता है, वहाँ पे कुछ लोगों को शौक होता है सब्जियाँ फ्रूट वगैरह अ, उसका उत्पादन करना, और कई बार होता है एक ऑर्गेनिक लेवल पे उसको बेचना भी लोगों का शौक होता है। तो इसी इसीलिए इसको निजी खेती में भी दिखाया गया कि आप इस्तेमाल कर सकते हो निडर होकर आराम से। और ये है केमिकल एडिटिव्स और इम्प्योरिटीज के बिना प्राकृतिक उत्पाद उगाएँ और बेचें। इसमें देखिए केमिकल फ्री है, एडिटिव फ्री है, और साथ ही साथ इम्प्योरिटी कई बार होता है ना, फ्रूट लेने के बाद भी आपके दिल में मन में वो सेटिस्फेक्शन नहीं रहता कि पता नहीं यार इसमें केमिकल डाले इसको पकाया गया है, वरना इतनी जल्दी ये मार्केट में कैसे आ सकता है। बहुत सारे सवाल होते हैं, तो इन सब चीजों की आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। फूलों की खेती में, फूलों की खेती में भी इसको भरपूर तरीके से आप बहुत ही आराम से निडर होकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि घर, ग्रीन हाउस और कंजर्वेट कंजर्वेटरीज में सुंदर फूलों वाले प्लांट्स के सिलेक्शन में संलग्न रहे। आप चाहो तो इसमें अपने आप को पूरी तरीके से ढाल के आप फूलों की अ, खेती भी कर सकते हैं और उसको बेच भी सकते हैं, उगा भी सकते हैं। मार्केटिंग हमारी स्ट्रैटेजी क्या क्या है, बाजार में ब्रांड और उत्पाद की ये पोजीशनिंग क्या क्या है उसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। नेचुरल फसल है, उत्पाद बिल्कुल सुरक्षित है और अपनी जमीन से प्यार कर सकते हैं कि हाँ भाई ये मेरी जमीन है, निडर होकर मैं इस चीज को इस्तेमाल कर सकता हूँ और जमीन कहीं आ, उसकी आ, कहीं बंजर ना हो जाए, कहीं आ, जमीन के अंदर के जो एलिमेंट्स हैं वो मर ना जाए, ये सारी चीजों का आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। बिल्कुल ही निडर होकर आप इस चीज को इस्तेमाल कर सकते हैं, ये प्रोडक्ट को। और एनवायरमेंटल फ्रेंडलीनेस, आप इसको इस्तेमाल करोगे तो आपको ये भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि यार पता नहीं प- पर्यावरण पे कैसा असर पड़ेगा या फिर लोग इसको अ, किस तरीके से अपनाएँगे या फिर अ, बहुत सारी होती है ना गवर्नमेंट वगैरह से क्या एक्शन ले सकता, उसकी कोई भी चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, नो नीड टू वरी।
uTerra ब्रांड पर जोर हम क्या दे रहे हैं, ये देखिए, अफोर्डेबल कीमत है, ये ज्यादा कीमती नहीं है, बहुत ही सस्ते में आपको मिलेगा। और उसके बाद यूनिक कॉम्पोजिशंस इसमें मौजूद हैं और उत्पाद इफेक्टिवनेस ये बहुत ही ज्यादा इफेक्ट आपको देगा, मतलब अच्छी फ्रेश और अच्छी फ्रेग्रेंस के साथ साथ बहुत ही जल्दी उत्पाद इसमें बन सकते हैं। और उसके बाद क्वालिटी एश्योरेंस इसमें है, ये वाले सॉइल एलिक्सर और biohumus में सारे प्रोडक्ट्स में। और प्रभावी उपयोग और फसल उत्पादन के लिए ये सिफारिश भी कर सकते हैं, आप रेफर कर सकते हैं। कई बार होता है ना कि आप इस्तेमाल करो चीज, जैसे आपको एक बार कंप्लीटली सेटिस्फाई हो जाओ कि हाँ इस प्रोडक्ट से एनवायरनमेंट के लिए भी बहुत सेफ है, खाने पीने में भी ये फल फ्रूट सब्जियां वगैरह बहुत ही अच्छे क्वालिटी देता है और बगैर हार्मलेस लो हजार्डस है। ये सारी चीजें आप जब आप एक बार पहचान लोगे तो आप दूसरे लोगों को भी रेफर कर सकते हो। तो चलिए, ये जो यहाँ पे आप जो तस्वीरें देख रहे हैं, ये सारी तस्वीरों में जो आपके फल फ्रूट या फिर जो लोग यहाँ पे इसको बहुत ही खुशी खुशी आपको कह रहे हैं कि हाँ ये चीज हम लोगों ने देखी है, या फिर ये जो यहाँ पे प्लांट्स आप देख रहे हो ये बिल्कुल इसी प्रोडक्ट को इस्तेमाल करके ये सारी चीजें उगाई गई हैं। तो चलिए uTerra इसके बारे में भी और थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। uTerra एलिक्सिर और नेचुरल biohumus के उपयोग से हमें क्या-क्या फायदे हो सकते हैं। उत्पादकता बढ़ाने और स्वास्थ्य ऑर्गेनिक फूड उगाने में मदद मिलेगी। जैसे कि मैंने कहा कि बहुत ही नेचुरल और बहुत ही ऑर्गेनिक तरीके से इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं फल फ्रूट सब्जी वगैरह उगाने के लिए, उगा के आप बेचने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके उत्पाद काफी स्वादिष्ट हो जाएंगे, आपके प्लांट्स अधिक सुगंधित हो जाएंगे और सॉइल की फर्टिलिटी कई वर्ष तक बनी रहेगी। ये देखिए, ये बहुत कंसर्न एक लेवल पे होता है कि क्या इसमें अच्छी फ्रेग्रेंस आएगी, साथ ही साथ ये क्या उतने टेस्टी होंगे और कहीं इसको इस्तेमाल करने पे जमीन पे कोई असर तो नहीं पड़ेगा। जी बिल्कुल भी नहीं, आपके सारे सवालों का जवाब यहाँ पे है। आप कई सालों तक सॉइल सॉइल की फर्टिलिटी अच्छी रख सकते हो और साथ ही साथ इसके जो है स्वादिष्ट फल फ्रूट वगैरह भी आप इस्तेमाल उगा सकते हो और इसकी <clears throat> सुगंध भी बहुत अच्छी रहेगी, बदबू नहीं आएगी फ्रूट्स वगैरह में। uTerra Middle East Agro Industries की जो स्थापना है वो कहाँ की गई है और इसके सीईओ वगैरह कौन है, क्या क्या चीजें हैं, वो भी हम थोड़ा सा डिटेल में जान लेंगे। ये स्थापना ऑलरेडी की गई है। biohumus और uTerra सॉइल एलिक्सिर का उत्पादन करने के लिए uTerra Middle East Agro Industries बनाई गई है, ऑलरेडी बना चुके हैं हम लोग। ये जो है फिलहाल एक बायो सॉरी फिलहाल एक बायोस्फीयर ग्रीन हाउस कॉम्प्लेक्स बनाया जा रहा है, सस्टेनेबल बायोस्फीयर क्लस्टर, जिसमें शामिल है मुख्य भवन। प्लांट का जो होता है एक मॉडल भी बनाना जरूरी है ना ग्रीन हाउस बनाने के लिए, तो वो सारी चीजें बना ली गई हैं, तैयार हो चुका है। और उसके बाद ग्रीन हाउस क्लस्टर भी बनाएंगे उसमें, और उसके बाद लेबोरेटरी और संबंधित इंफ्रास्ट्रक्चर को भी बनाया जाएगा। उसके सारे रिलेटेड फेंसिंग वगैरह जो होता है, एक मॉडल होता है, एक थीम बनाई जाती है और ग्रीन हाउस बनाया जाता है ताकि जब लोग विजिट करें तो उनको कंप्लीट सेटिस्फैक्शन मिले उस चीज को देखने में, इस्तेमाल करने में, और उसके फायदे क्या क्या हैं, नुकसान क्या क्या हैं, वो सारी चीजों को एक टच एंड फील का एक कंप्लीट एक मॉडल बनाया जा रहा है। ये निर्माण रास अल खैमा इकोनॉमिक जोन में बनाया जा रहा है, संयुक्त अरब अमीरात में नामित है। ये रास अल खैमा इकोनॉमिक जोन जो है ये यूनाइटेड अरब अमीरात में मौजूद है। रास अल खैमा इकोनॉमिक जोन सबसे बड़े इकोनॉमिक जोन में से एक है, जो कि मिडिल मिडिल ईस्ट में 770 से भी ज्यादा लीडिंग मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ वहाँ पे मौजूद हैं। 100 से भी ज्यादा देश यहाँ पे इन्वेस्ट कर चुके हैं या फिर वहाँ पे मौजूद हैं, और 50 से भी ज्यादा, 50 से भी अधिक इंडस्ट्रीज वहाँ पे अलग अलग तरीके की इंडस्ट्रीज वहाँ पे मौजूद है। uTerra उत्पादन स्थान के लाभ क्या क्या हैं, इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं, वो भी थोड़ा सा एक नजर डाल लेते हैं। प्रोजेक्ट को अप्लाई करते समय लागत प्रभावी सॉल्यूशन का उपयोग करना एक अवसर, करने का अवसर। जिसके मैं बताऊँ ये प्रोजेक्ट और प्रोडक्ट में आप सहयोग देना या फिर उसमें योगदान देने के बहुत ज्यादा फायदे हैं। आपके साथ साथ आपके आने वाली पीढ़ियों के लिए भी ये बहुत ही ज्यादा भरपूर फायदेमंद साबित होगा। और ये कंफर्टेबल टैक्सेशन, ये टैक्सेशन भी बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबिलिटी देने वाला है। और उसके बाद प्रमुख लॉजिस्टिक हब से निकटता, ये कहने का मतलब है प्रमुख जो वहां पे लॉजिस्टिक्स की कई बार क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बन जाता है, मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो जाती है, लेकिन लॉजिस्टिक्स की बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इंडस्ट्रीज को फेस करना पड़ता है। तो यहाँ पे उस मामले में लॉजिस्टिक्स के लिए भी हमारे पास बहुत ही ज्यादा आसान रूट्स वगैरह वहां पे मौजूद है रास अल खैमा इकोनॉमिक जोन में। निर्माण के तीन अलग अलग स्टेजेस हैं। ये तीनों अलग अलग स्टेजेस क्या हैं वो यहाँ पे थोड़ी से थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। ये <clears throat> प्रिपरेटरी कार्य करना और फेंसिंग लगाना, उसके बाद अजली सॉरी सॉरी उसके बाद ऑक्सिलरी बिल्डिंग्स और एक लेबोरेटरी का निर्माण करना पहले स्टेज में ये होता है। और दूसरे स्टेज में क्या क्या होता है, ये होता है एक्सेस सड़कों का संगठन, कर्मचारियों के लिए एक डॉमेट्री का निर्माण, उसके बाद मुख्य मुख्य बिल्डिंग का डिजाइन और निर्माण। सेकेंड स्टेज में ये सारी चीजें इंप्लीमेंट की जाएगी और फर्स्ट स्टेज में ये सारी चीजें इंप्लीमेंट की जाएंगी। और तीसरे स्थान में या फिर तीसरे स्टेज, तीसरे स्तर पर क्या होगा वो थोड़ा सा और जान लेते हैं इन डिटेल में। एक इंडोर ग्रीन हाउस का डिजाइन और निर्माण, उत्पादों के इफेक्टिवनेस प्रदर्शित करने के लिए एक खुली हवा वाले क्षेत्र का आवंटन। जैसे कि मैंने कहा कि एक ग्रीन हाउस बनाना, उसके बाद एक थीम का एक मॉडल क्रिएट करना ताकि लोगों को वो खुली हवा में ओपन एयर में बनाया जाएगा। ऐसे नहीं है कि ग्लास अंदर का ऐसा कुछ नहीं है, ओपन एयर में बनाया जाएगा जहाँ जो भी विजिटर्स जाएँगे, गेस्ट वहाँ पे जाएँगे, क्लाइंट्स, कस्टमर्स, पार्टनर्स, जो भी आप बोलो, वो जब वहाँ पे जाएँगे तो उनको एक टच एंड फील करने का मौका मिलेगा। तो प्रोजेक्ट के मूल सिद्धांत क्या क्या है उसके बारे में भी एक थोड़, थोड़ी सी जानकारी हासिल कर लेते हैं। हर स्टेज में नेचुरल इंग्रेडिएंट का उपयोग करना और नेचुरल ऑर्गेनिक फूड उत्पादों का उत्पादन, सभी प्रकार के कच्चे माल और कंपोनेंट्स का वेस्ट फ्री यूज उपयोग। ये देखिए, कई बार क्या होता है ना, वेस्ट भी क्या होता है, उसको थ्रो करने के बजाय उसको रिसाइकल करके बहुत सारी चीजों को फिर से उसमें कुछ अलग तरीके के एलिमेंट्स डाल के उसको भी इस्तेमाल की, किया जा सकता है, उसको रीयूज किया जा सकता है। वेस्ट फ्री यूज या फिर उपयोग। और यहाँ पे जो अर्जित अनुभव और वैज्ञानिक ज्ञान के आधार पर ये जो है प्रैक्टिकल अप्रोच का अनुप्रयोग। तो चलिए अब uTerra प्रोजेक्ट के बारे में बुनियादी ये क्या है, इंफॉर्मेशन क्या है वो थोड़ा सा जान लेते हैं। ये प्रोजेक्ट को सफल करने के लिए हमारा जो एक एम्बिशियस आइडिया है उसको पूरा करने के लिए क्या-क्या चीजों की हमें जरूरत पड़ेगी और उसके फायदे क्या-क्या हैं और इसमें सहयोग और योगदान देने से हमें क्या फायदा है वो भी थोड़ा सा जान लेते हैं, उस पर भी एक नजर डाल लेते हैं। ये प्रोजेक्ट को पूरा सक्सेसफुल, एक एम्बिशियस आइडिया को सक्सेसफुल करने के लिए हमें 20 मिलियन डॉलर की जरूरत है, 20 मिलियन धन जुटाने की जरूरत है। और ये 3 राउंड्स में फंड रेजिंग होगी। अभी जो है दूसरा राउंड चल रहा है फंड रेजिंग का। 2025 निर्माण के पूर्ण होने की तिथि, ये जो है 2025 तक ये प्रोजेक्ट का या फिर प्लांट प्रोडक्शन वगैरह पूरा जो प्लानिंग है 2025 तक इसका कंप्लीट होने की पूरी उम्मीद है। 3 से 5 वर्ष निवेश की ये पेबैक पीरियड है। अगर आपने एक सर्टन अमाउंट इसमें निवेश किया, इसमें सहयोग दिया, अपना योगदान दिया, तो आपको 3 से 5 साल के अंदर आपको जो कैपिटल अमाउंट है वो आपको रिटर्न मिल जाएगा। और उसके बाद जो है आपको जो भी प्रॉफिट आएगा वो सारा का सारा आप प्रॉफिट बोल सकते हो आप। यहाँ पे आपका कितना परसेंट तक आपको मुनाफा मिल सकता है आपके निवेश पे, ये जो है सत्रह दशमलव पांच से लेकर छियालीस दशमलव आठ प्रतिशत तक आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल सकता है। ये देखिए निवेशकों के लिए ये पोटेंशियल वार्षिक रिटर्न है, ये जो है ये पोटेंशियल रिटर्न यहाँ पे दिया गया है और ये मार्केट रिसर्च करके आप लोगों के सामने ये सारी डिटेल रखी गई है। 2024 और 25 में क्या होगा, निवेशकों को मुनाफा देने की शुरुआत। जैसे कि मैंने बताया कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो होगा, अगर आज आपने इसमें निवेश किया, अपना योगदान दिया, सहयोग दिया, तो आपको 2024 से लेकर 25 जैसे ही कंस्ट्रक्शन या फिर प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद ही आपको इसमें मुनाफा, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आपको आना शुरू हो जाएगा।
ये देखिए निवेश का अवसर क्या क्या है। जैसे कि मैंने बताया कि ये बहुत ही लिमिटेड पीरियड का अवसर हम लोगों के सामने आया है। एक अनोखा और एक सुनहरा अवसर है या फिर मौका आप कह सकते हो। आप uTerra उत्पादों के उत्पादन में निवेश कर सकते हैं और कंपनी के नेट प्रॉफिट का पचपन प्रतिशत तक का मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। निवेश के दूसरे राउंड की शुरुआतों के सॉरी शर्तों के अनुसार। ये जो है जैसे कि मैंने बताया कि सेकेंड राउंड अभी जो है हमारे पास चल रहा है। अगर आपके पास मौका है तो आप इसमें भरपूर फायदा उठा सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि ये बहुत ही एक अनोखा और सुनहरा मौका है। मैं आपको छोटे एक एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे आपको समझा देता हूँ, उसके बाद आप आप सोचिए क्या करना है आपको। तो यहाँ पे देखिए पैकेज की लागत क्या है और उसके बाद जो है ये प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन निवेशकों को कितना प्रतिशत मिलेगा और कंपनी को कितना कितना प्रतिशत मिलेगा, जो कि एसडब्ल्यूसी और यूस्कवरी है उसको निवेश का ये जो है एक्सपेक्टेड नेट प्रॉफिट क्या क्या है वो, वो आप डॉलर के हिसाब में भी चाहिए तो ले सकते हैं, या फिर निवेश का एक्सपेक्टेड वार्षिक रिटर्न जो है वो परसेंटेज में क्या ऐसा होगा वो भी आपको यहाँ पे दिया गया है। फिलहाल राउंड टू के हिसाब से मैं आपको एक बता देता हूँ, यहाँ पे छोटा सा एक अमाउंट लेकर आपको बता देता हूँ। अगर आपने एक लाख डॉलर का निवेश इसमें किया, मतलब हिंदुस्तानी आप एक करोड़ मान के चलिए, हिंदुस्तानी अगर आपने एक करोड़ का निवेश इसमें किया तो आपको परसेंटेज वाइज जो है पचपन प्रतिशत तक का आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आपको मिलने के पूरी पूरी संभावना है। और यूस्कवरी को इसमें क्या जाएगा, इसमें पैंतालीस प्रतिशत जो है वो यूस्कवरी और एसडब्ल्यूसी के दरमियान में स्प्लिट होगा। और अगर अब मैं डॉलर के हिसाब में बात करूं तो इसमें जो है बयालीस हजार नौ सौ डॉलर आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलेगा अगर आपने एक करोड़ का इसमें निवेश किया तो, मतलब हिंदुस्तानी एक करोड़ तो आपको मिलेगा बयालीस लाख नौ सौ हिंदुस्तानी रुपए के हिसाब से आप कह सकते हो, इतना रिटर्न मिलने के पूरी पूरी संभावना है। और अगर मैं परसेंटेज वाइज बात करूं तो आपको बयालीस प्रतिशत सॉरी बयालीस दशमलव नौ प्रतिशत तक का आपको मुनाफा मिल सकता है। और बाकी आप कैलकुलेशन कर सकते हो। जैसे ही दूसरा राउंड खत्म होगा, तीसरे राउंड में क्या हो जाएगा, देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो, ये सारा आपका परसेंटेज और प्रॉफिट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है उसका जो प्रॉफिट जो है वो धीरे धीरे से घटता जा रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो चलिए निवेश की शर्तें क्या क्या है, कंडीशंस क्या क्या है इन्वेस्टमेंट के, वो भी थोड़ा सा जान लेते हैं। निवेश पांच साल के लिए ये वन टाइम पेमेंट या फिर दस महीने से अधिक इंस्टॉलमेंट में प्रदान किया जाता है। तो अभी हाल फिलहाल जो है ये जो है आपका पेमेंट जो है आप वन टाइम पेमेंट भी कर सकते हो या फिर दस महीने के हिसाब से इंस्टॉलमेंट के हिसाब से भी आप पेमेंट कर सकते हो। लेकिन आपका ये जो है ये आपको पाँच साल, तीन से पाँच साल, जैसे कि इससे पहले वाले स्लाइड में मैंने बताया, ये आपको तीन से पाँच साल पाँच साल तक आप जो रिटर्न है, एक कैपिटल जो अमाउंट है वो आ जाएगा, उसके बाद जो भी आएगा वो आपको प्रॉफिट होगा। या फिर निधियों के उपयोग के लिए 0.1 परसेंट प्रतिशत वार्षिक की फिक्स्ड रेट। और ये जो है जो सर्टन अमाउंट आपके कंपनी में जो आप डालोगे उसके लिए कंपनी भी क्या करेगी, 0.1 परसेंट फिक्स्ड ये जो है ये आपको वार्षिक रेट आपको देगा। जी बेसिकली आप इंटरेस्ट रेट वगैरह वगैरह आप कह सकते हो। लेकिन मैं तो कहता हूँ जैसे कई बार हम मुस्लिम्स में एक अ, अ, ये है कि सूद लेना और देना दोनों ही हराम है, लेकिन क्या कर सकते हैं हम ऐसी माहौल में जुड़ चुके हैं कि हम बगैर इंटरेस्ट के किसी भी प्रोजेक्ट या फिर प्रोडक्ट को नहीं हासिल कर पा रहे। तो मैं तो कहता हूँ अगर आप मुस्लिम फैमिली वगैरह से बिलोंग करते हो तो आप ये जो इंटरेस्ट आता है वो आप निकाल के गरीबों में बांट दो ना, उसको आपको सवाब मिलेगा ना उसको आपको गुनाह मिलेगा। तो ये कर सकते हो आप। और पाँच वर्षों के बाद निवेश निवेशक जो है प्रोजेक्ट छोड़ सकता है और धन के उपयोग पर अपना निवेश और ब्याज वापस ले सकता है। देखिए यहाँ पे पाँच साल के बाद जो लॉकिंग पीरियड होता है वो लॉकिंग पीरियड के बाद आप चाहो तो अपना इन्वेस्टमेंट रिटर्न ले सकते हो और उसके ऊपर आपको एक सर्टन इंटरेस्ट रेट वगैरह दिया जाएगा। मैं तो कहता हूँ कि इंटरेस्ट रेट लेके क्यों खामखा, वही एक तो इंटरेस्ट रेट वैसे ही लोगों की जिंदगी बर्बाद करता है, तो क्यों लेना सूद वगैरह। तो सूद की जगह पे आप वो एक एक अच्छा खासा रिटर्न ले सकते हो। प्रोडक्ट जब तक मार्केट में बिकता रहेगा, कंपनी मुनाफा कमाती रहेगी, उस मुनाफे में आप फायदा उठाओ, इंटर आप अपना money विड्रॉ करके इंटरेस्ट खाने के बजाय। ये एक मेरा पर्सनल ओपिनियन है। और साथ ही साथ निवेशक के पास ये जो है जीवन भर प्रॉफिट के पेमेंट का अधिकार है और साथ ही निवेशित राशि के उपयोग के लिए ब्याज भी है। जैसे कि मैं बता रहा हूँ, देखिए इसमें जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आता है वो आप लीजिए, जैसे कि ब्याज वगैरह ये इंटरेस्ट वगैरह जो आ रहा है वो आप निकाल के दे दो ना, उस पर आपको गुनाह है ना उसमें आपको किसी भी तरीके का सवाब है। स्पेशली मैं मुस्लिम इस फैमिलीज के लिए बोल रहा हूँ ये चीज। तो निवेश निवेशक के निवेशक को किए गए निवेश की राशि के अनुपात में चुने गए टैरिफ के अनुसार प्रॉफिट प्राप्त होता है। ये थोड़ा बहुत ज्यादा ध्यान से सुनने वाली बात है कि जिस तरीके से आपने पेमेंट इसमें किया होगा या फिर आपने इसमें निवेश किया होगा, इसमें अपना योगदान सहयोग दिया होगा, उसी के मुताबिक आपका वन टाइम पेमेंट या फिर इंस्टॉलमेंट के पेमेंट के हिसाब से ही आपका प्रॉफिट डिसाइड होता है और डिस्ट्रीब्यूट भी होता है। जब तक निवेशक ये जो है प्रोजेक्ट छोड़कर अपना निवेश वापस नहीं ले लेता, तब तक उसके सभी अधिकार उसके उत्तराधिकारियों के पास चले जाते हैं।
ये है निवेश की शर्तें क्या क्या है, और वो भी थोड़ा सा और थोड़ी सी कंडीशन वो भी जान लेते हैं डीप में। प्रत्येक निवेश के साथ विस्तृत निवेश शर्तों वाला एक अग्रीमेंट का कंक्लूजन किया जाता है। देखिए हर प्रोजेक्ट में क्या होता है, कई बार आप जब निवेश वगैरह करते हो तो आपको एक अग्रीमेंट करना जरूरी होता है, क्योंकि ये दोनों के लिए सेफ्टी होता है, इन्वेस्टर के लिए भी और साथ ही साथ ये जो प्रोजेक्ट वगैरह कर रहे होते हैं उनके लिए भी, ये दोनों साइड से एक सेफ सेफ्टी होती है। बैंक ट्रांजैक्शंस के साथ साथ पेमेंट सिस्टम का उपयोग करके सुविधाजनक तरीके से निवेश किया जा सकता है। इसमें देखिए बैंक ट्रांजैक्शन के साथ साथ इसमें आप क्रिप्टो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, साथ ही साथ या फिर आप इसमें अकाउंट में टॉप अप वगैरह करके भी आप वन टाइम पेमेंट या फिर इंस्टॉलमेंट के तौर पे भी आप इस चीज में निवेश कर सकते हैं। तो बाजार क्या ऑफर करता है, नॉर्मली क्या होता है, अलग अलग इंडस्ट्रीज के लिए मार्केट अलग अलग तरीके से रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट या फिर प्रॉफिट्स वगैरह देते हैं। तो हम भी कुछ अलग अलग तरीके से मार्केट को रिसर्च करने के बाद एक कंक्लूजन पे आए हैं, तो हम क्या ऑफर कर सकते हैं उसके मुकाबले में ये सारी चीज यहाँ पे डिटेल में दी गई है। तो चार्ट के हिसाब से मैं आपको समझा देता हूँ। बैंक डिपॉजिट में क्या होता है, जब आप पैसा वगैरह रखते हो तो आपको एवरी ईयर जो है एक सर्टन ये इंटरेस्ट रेट वगैरह दिए जाते हैं। जैसे कि मैं कह रहा हूँ कि ज्यादातर मुस्लिम्स नहीं लेते, इंटरेस्ट लेते हैं तो वो गरीबों में बांट देते हैं। कई सारे ऐसे नॉन मुस्लिम्स भी हैं जो कि इंटरेस्ट में बिलीव नहीं करते, वो इंटरेस्ट लेते हैं तो गरीबों में बांट देते हैं। तो आठ से नौ परसेंट बैंक ऑफर करता है इंटरेस्ट रेट। और ये जो है पोर्शंस, ये पोर्शंस आके UST जिन लोगों ने भी इन्वेस्ट किया होगा या फिर निवेश किया होगा उनको पता है कि पोर्शंस क्या होते हैं, कि कुछ सर्टन अमाउंट आप इसमें जैसे कि मैंने बताया कि uSky का जो प्रोडक्ट है फ्यूचरिस्टिक ट्रांसपोर्टेशन, वहां पे आप निवेश करने के बाद आपको पता चलेगा पोर्शंस किसको कहते हैं। इसके लिए आप मेरी पंद्रह दिन में एक बार जो वीडियो आती है उसके बारे में भी आपको जान सकते हो आराम से, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आती है। दस से बारह परसेंट प्रति वर्ष वो आपको रिटर्न ऑन प्रॉफिट दिया जाएगा। ये आके यहाँ पे इंटरेस्ट रेट नहीं है, ये आके प्रॉफिट दिया जाएगा पोर्शंस पे। और उसके बाद बॉन्ड्स, जो लोग भी बैंकिंग सिस्टम में है उनको पता है बॉन्ड्स पे क्या होता है, छह से आठ परसेंट प्रति वर्ष इसमें इंटरेस्ट रेट या फिर मुनाफा जो भी है वो दिया जाता है। मुद्रा जो है वो जीरो पॉइंट टू से लेकर जीरो पॉइंट फोर प्रतिशत प्रति वर्ष दिया जाता है। गोल्ड सोना वो है आठ से दस परसेंट आपको हर आ, साल जो है उसका आपको एक सर्टन प्रॉफिट बोल लीजिए या फिर इंटरेस्ट बोल लीजिए उसमें मिलता है। सिल्वर पे जो है पंद्रह से लेकर सत्रह प्रतिशत हर वर्ष मिलता है। और रियल एस्टेट में जो है पंद्रह से बीस प्रतिशत तक जो है वो आपको प्रॉफिट देता है। एक रियल एस्टेट एक ऐसी चीज है, एक बहुत से लोग क्या करते हैं जमीन खरीद के छोड़ देते हैं, यहाँ पे इंटरेस्ट रेट नहीं बट उसकी कीमत बढ़ने के बाद आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलता है। जैसे कि मैंने बताया कि अलग अलग इंडस्ट्री में अलग अलग तरीके से इसको बोला जाता है।
और यहाँ पे जो है, और सबलीज सबलीज भी आप जान सकते हो कि कहीं पे जमीन वगैरह लेना और उसको लीज पे देना और उसके बदले में आपको प्रॉफिट लेना या फिर इंटरेस्ट रेट जो भी है वो अठारह से बीस परसेंट आपको प्रतिवर्ष उस पर मिलता है। और क्राउड लेंडिंग यहाँ पे जो है पंद्रह से बीस परसेंट प्रतिवर्ष आपको मिलता है। ये क्राउड लेंडिंग या बोल लीजिए या फिर आपको क्राउड फंडिंग बोल लीजिए, ये प्रोजेक्ट और प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड होता है, वो चाहे आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बोल सकते हो एक हिसाब से। और uTerra हमें क्या ऑफर करता है उसके बारे में और थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि सत्रह दशमलव नौ प्रतिशत से लेकर छियालीस दशमलव आठ प्रतिशत तक प्रति वर्ष आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलेगा, जो कि मुनाफा जो कंपनी कमाएगी उसमें आपके निवेश के हिसाब से आपने किस तरीके का निवेश किया होगा, वन टाइम या फिर इंस्टॉलमेंट में आपने किया होगा, उसके मुताबिक आपको मुनाफा दिया जाएगा। निवेशकों के एक्सपेक्टेड रिटर्न ये जो है ऑप्टिमिस्टिक फोरकास्ट है। जैसे कि मैंने बताया कि हम लोगों ने बहुत ही डीप जाकर इसकी मार्केट की रिसर्च करके हम लोगों ने आप लोगों के सामने ये परसेंटेज रखा है। आपका वास्तविक उत्पादन में निवेश, सॉरी सॉरी आप वास्तविक उत्पादन में निवेश कर रहे हैं। कहने का मतलब है आप जो निवेश करेंगे इसमें या फिर सहयोग देंगे, अपना योगदान देंगे, वो एक रियल प्रोडक्ट है और एक टच एंड फील प्रोडक्ट है जिसमें आप निवेश करेंगे। एक कॉम्पिटेटिव और हाई क्वालिटी वाले उत्पादक के साथ आ रहा है ये प्रोडक्ट और साथ ही साथ अध्ययन किया गया बिक्री बाजार है। जैसे मैंने बताया कि मार्केट को बहुत अच्छे तरीके से हम लोगों ने रिसर्च और एनालिसिस किया है और यह दीर्घकालिक, ये है स्केलिंग पोटेंशियल है। ये जो है बहुत ही लंबे समय तक चलने वाला प्रोडक्ट है और मुझे लगता है ये करीब करीब पचास से सौ साल तक आराम से चलेगा ये प्रोडक्ट। आप जो है पैसिफिक सॉरी पैसिव इनकम अर्जित करने के लिए एक टूल खरीद रहे हैं। कहने का मतलब है ये इस प्रोडक्ट में अगर आपने निवेश किया या फिर इस प्रोजेक्ट में अगर आपने निवेश किया तो ये एक इस तरीके का टूल है कि बहुत ही लंबे समय तक चलने वाला प्रोजेक्ट और प्रोडक्ट है। और साथ ही साथ इसकी तरीके इसके जरिए से जो आपको कमाई होगी या फिर आपका जो थोड़ा बहुत जो आर्थिक सुरक्षा सुधरेगी वो जो है एक टूल के तरीके से काम करेगी और एक आपके लिए एक passive income का जरिया बन सकता है। पेटेंट की आवृत्ति प्रति तिमाह एक बार, सॉरी पेमेंट की आवृत्ति प्रति तिमाह एक बार। पेमेंट की आवृत्ति कहने का मतलब है जो आपको डिविडेंड आएगा वो जो है तीन महीने में एक बार डिसाइड किया गया है। क्वार्टर, इंग्लिश में अगर आप मैं कहूँ तो क्वार्टर कहा जाता है। जैसे कि साल में हमारे पास चार क्वार्टर आते हैं, हर तीन महीने को अगर आप डिवाइड करेंगे तो चार क्वार्टर उसमें आते हैं। तो ये है।
प्रॉफिट का प्रतिशत जो है फिक्स्ड है और घटता नहीं है। ये सबसे बड़ा एक कंसर्न होता है लोगों को, अगर मैंने आज निवेश किया over a period of time अगर प्रोडक्ट मार्केट में नहीं बिका या फिर बिका तो क्या हो सकता है। देखिए, प्रोडक्ट बिके तो अच्छा है, प्रॉफिट आप ये फिक्स जो है आपका जो मिला है उसी तरीके से रहेगा। लेकिन अगर हाँ प्रोडक्ट की बजाय और भी थोड़ा डिटेल में मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड्स में बात करूंगा कि हमारे जो एक्सपेंडिचर्स वगैरह होते हैं वो अगर लो हो जाते हैं तो आपको उसमें भी जो पैसा बचेगा वो आपके प्रॉफिट में ऐड होकर आएगा, ना कि घट कर आएगा। uTerra Middle East Agro Industries के ये प्रॉफिट का ये आपका प्रतिशत एग्रीमेंट में फिक्स्ड है, ये अपरिवर्त सॉरी अपरिवर्तित रहता है और प्रॉफिट प्राप्त की पूरी अधिक अवधि के दौरान घटता नहीं है। जैसे कि मैंने बताया कि ये जो है चेंज नहीं हो सकता, आपके अग्रीमेंट के हिसाब से जितना परसेंटेज इसमें आपको प्रॉमिस किया गया है उसी के तरीके से आपको दिया जाएगा। और ये जो है हम लागत कम करके प्रॉफिट बढ़ाते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि हमारा जो एक्सपेंडिचर्स वगैरह है बहुत सारी चीजों में जो है हम कम से कम एक्सपेंडिचर्स करके प्रॉफिट या फिर मुनाफा आपको ज्यादा से ज्यादा देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। उत्पादन को ऑप्टिमाइजेशन ऑप्टिमाइजिंग करने से हम अपने निवेशकों को अधिक रिटर्न दिला सकेंगे। जैसे कि मैंने कहा कि उत्पादकों को ऑप्टिमाइज करके और खर्चा कम करके हम प्रॉफिट बढ़ाकर आपको दे सकते हैं। यदि ऑपरेटिंग कॉस्ट कम हो जाती है या एक लीटर यूटेरा सॉइल एलिक्सिर की बिक्री मूल्य बढ़ जाती है तो आपका पर्सनल मौद्रिक लाभ बढ़ सकता है। जैसे कि मैंने बताया कि अगर हमारा खर्चा कम हो और अगर मार्केट में प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ जाए या फिर एक लीटर सॉइल एलिक्सिर की डिमांड बढ़ जाए, उसका प्राइस बढ़ जाए, तब भी उसमें से जो प्रॉफिट आएगा वो भी आपके मुनाफे में ऐड कर दिया जाएगा। तो ये जो है अधिकतम, ये जो है लॉन्ग टर्म निवेश। उत्पादन में सेवा जीवन पर कोई प्रतिबंध नहीं है। और ये जो है प्लांट इक्विपमेंट अपग्रेड प्रदान करता है। और उसके बाद ये जो है अग्रीमेंट को बढ़ाने की संभावना के साथ भूमि पचास वर्षों के लिए पट्टे पर दी गई है। ये देखिए, ये जैसे कि इक्विपमेंट में अपग्रेड हो सकता है, उसके बाद उत्पादन उत्पादन में सेवा जीवन पर कोई प्रतिबंधित नहीं है, मतलब इसका कोई लिमिटेड पीरियड नहीं है। ये जब तक मार्केट में इसकी डिमांड रहेगी तब तक इसका प्रोडक्शन चलता रहेगा और इक्विपमेंट को भी अपग्रेड कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये जो है अग्रीमेंट के हिसाब से पचास साल तक इसको लीज पे लिया गया है भूमि को, जमीन को। और ये हो सकता है पचास साल के अग्रीमेंट कंप्लीट होने के बाद ये और भी इसको बढ़ाया जा सकता है। तो सोच के देखिए पचास साल, आज हम खुद पैंतीस चालीस पे बैठे हैं, अगर हम दस पंद्रह साल भी एंजॉय करके खुशी खुशी दुनिया से रुखसत होते हैं तो हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए कितना फायदा हम छोड़ के जा रहे हैं पीछे, हमारे पीठ पीछे।
तो ये है नए साल का बोनस uTerra 2024। uTerra की ओर से नए साल को बोनस एसडब्ल्यूसी पर्सनल अकाउंट के सभी ये वेरीफाइड यूजर्स के लिए उपलब्ध है। जो देखिए, जिसके पास भी एसडब्ल्यूसी का अकाउंट नहीं है तो आज ही जाके एसडब्ल्यूसी कैसे रजिस्टर करते हैं, उसमें किस तरीके से निवेश कर सकते हैं, किसमें, किस तरीके से uTerra में भी हम भाग ले सकते हैं, सारी चीजें जानकारी हासिल करिए और जितनी जल्दी हो सके हो सके इसमें इस प्रोडक्ट में निवेश करें। मैं बता रहा हूँ ये बहुत ज्यादा फायदे देने वाला है। आज अगर आपने निवेश किया तो आपकी आने वाली पीढ़ियां भरपूर अच्छी जिंदगी बिता सकते हैं, भरपूर इसका फायदा उठा सकते हैं। और सर्वोत्तम शर्तों पर uTerra प्रोजेक्ट में निवेश करें। यहाँ पे देखिए, जैसे कि मैंने बताया इससे पहले जो मैं आप लोगों को कैलकुलेशन दिया था, अगर uTerra 2024 का जो है ये एक लिमिटेड पीरियड तक ये ऑफर प्रमोशन चल रहा है। अगर आपने एक लाख डॉलर इसमें निवेश किया तो आपको वन इस टू हंड्रेड का डिस्काउंट मिलेगा, प्लस पांच हजार रुपए, सॉरी पांच हजार डॉलर कैशबैक मिलेगा। साथ ही साथ ये प्रीमियर क्लब के मेंबर्स को यूएई Test & Certification जहाँ पे uSky के प्रोजेक्ट चल रहा है वहां पे, और साथ ही साथ uTerra के लैंड का भी आपको दौरा करने का मौका मिलेगा। पचास हजार डॉलर पे one is to hundred plus two thousand five hundred cashback plus premier club वालों को वहां पे दौरा करने का मौका मिलेगा। बीस हजार डॉलर निवेश करने पे आपको one is to hundred plus one thousand dollar cashback मिलेगा। टेन थाउजेंड निवेश करने पे आपको one is to hundred coupons और फाइव हंड्रेड डॉलर्स का कैशबैक। पांच हजार डॉलर निवेश करने पे आपको वन इस टू हंड्रेड का कूपन और डेढ़ सौ डॉलर का कैशबैक। दो हजार डॉलर निवेश करने पे आपको वन इस टू हंड्रेड का डिस्काउंट और सिक्सटी डॉलर का कैशबैक और वन थाउजेंड आपको निवेश करने पे वन इस टू हंड्रेड का डिस्काउंट मिलेगा और साथ ही सॉरी सिर्फ आपको वन इस टू हंड्रेड का डिस्काउंट कूपन मिलेगा। और ये कूपन जो है ये आप सिर्फ uSky के पोर्शंस खरीदने में ही इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि uSky प्रोजेक्ट में सपोर्ट करता है। ये one is to hundred discount coupon क्या है उसके बारे में जैसे कि मैंने बताया कि वो थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। स्ट्रिंग ट्रांसपोर्ट technology के ढाई से सात गुना अधिक पोर्शंस प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया ये कूपन जो है वो सिर्फ uSky पे अप्लाई होता है वन इस टू हंड्रेड का, और ये ढाई गुना से लेकर सात गुना तक आपको पोर्शंस प्राप्त करने का मौका देगा। और ये जो है नए साल का बोनस जो है uTerra 2024 ये लिमिटेड पीरियड तक ही है और एक हजार या फिर एक, एक लाख डॉलर तक का आप लॉट इश्यू कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि और वन इस टू हंड्रेड की ये जो है डिस्काउंट के साथ UST technology पोर्शंस के किसी भी ये जो है पैकेज को इश्यू करने का अवसर प्राप्त कर सकते हैं आप। जैसे कि मैंने बताया कि वन इस टू हंड्रेड जब आप कूपन मिलेगा एक सर्टन अमाउंट इसमें uTerra लॉट्स खरीदने में जब कूपन मिलेगा तो आप सिर्फ uSky जो है यूनिट्स की स्ट्रिंग technology का जो प्रोडक्ट है uSky वहीं पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत ही ज्यादा आप इसमें पोर्शंस भी हासिल कर सकते हैं। और ये भी बहुत खूबसूरत प्रोजेक्ट है और इसके जो प्रोडक्ट हैं वो जो है फ्यूचरिस्टिक ट्रांसपोर्टेशन technology में की तरह ये काम करने वाले ये हैं यूपोर्ट्स वगैरह। वन इस टू हंड्रेड ये जो है promotion S W C champions challenge तक एक्सेस उन यूजर्स के लिए है, तीस दिनों के लिए उपलब्ध है। ये अभी जो है इकतीस जनवरी 2024 तक ही इसकी प्रमोशन की ये जो है उपलब्ध है। जिन्होंने लॉट के लिए पूर्ण पेमेंट के क्षण से मतलब इकतीस दिसंबर जनवरी 2024 तक संबंधित डिनोमिनेशन के uTerra लॉट खरीदे हैं या फिर खरीदे होंगे, सिर्फ उन्हीं के लिए। कैशबैक जैसे कि मैंने बताया कि 2000 डॉलर से लेकर एक एक लाख डॉलर तक आप इसमें uTerra के लॉट खरीदने में इश, का इश्यू करने पर मुख्य अकाउंट में, मतलब आपके मेन अकाउंट में जो है साठ डॉलर से लेकर पांच हजार डॉलर तक कैशबैक आ जाएगा आपको। कैशबैक राशि लॉट राशि पर निर्भर करती है और इसे uTerra लॉट और UST technology पोर्शन का पोर्शंस का हाँ इश्यू करने पर खर्च किया जा सकता है। जैसे कि मैं बता रहा हूँ, ये बार बार आपको इसीलिए थोड़ा सा इन डिटेल में बता रहा हूँ। आपका जो कैशबैक आएगा वो आके आपके मेन अकाउंट में आएगा और उसके बाद ये जो कूपन है वो कूपन आपके uTerra लॉट पे खरीदने पे डिपेंड करेगा कि आपने किस तरीके का लॉट खरीदा है और कितने आ, आ, कितने का खरीदा है, और उसी पे डिपेंड करके ये कूपन जो है आप UST technology यूनिट्स की स्ट्रिंग technology जो है वहां पे पोर्शंस खरीदने में इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो है <clears throat> प्रीमियर का टूर का क्या है, वो एक छोटी सी यहाँ पे झलक दिखाई गई है आपको तस्वीर के जरिए से। एक लाख डॉलर या फिर पचास हजार डॉलर के लिए लॉट को इश्यू करें और शारजा UST में uSky ये जो है टेस्टिंग एंड सर्टिफिकेशन सेंटर और uTerra प्रोडक्शन साइट की यात्रा के साथ गिफ्ट के रूप में एक प्रीमियर टूर प्राप्त करें। जैसे कि मैंने बताया कि आपको एक प्रीमियम क्लब के मेंबर होने के साथ साथ आपको एक टूर करने का भी मौका मिलेगा। दो अलग अलग जगहों पे आपको जाने का मौका मिलेगा। एक है uSky का टेस्टिंग एंड सर्टिफिकेशन सेंटर और उसके साथ ही साथ uTerra का जो प्रोडक्शन साइट है वहां पे भी आपको जाने का मौका मिलेगा। ये है गिफ्ट और प्रमोशन ऑफर्स की नंबर सीमित है, ये बहुत ही लिमिटेड पीरियड तक है, ये ज्यादा एक्सटेंड नहीं होगा। जैसे कि मैंने बताया कि एक लिमिटेड पीरियड तक ही चलने वाला है। आपके पास पूरा पूरा मौका है इसमें निवेश करने का, सहयोग देने का और योगदान देने का। ये जो है अनुकूल निवेश स्थितियों का लाभ उठाने के लिए जल्दी करें और 2023 के अंत तक 20 प्रीमियर टूर की ये ड्राइंग में भाग ले सकते हैं। ये 2023 इसलिए दिया गया है कि ये प्रमोशन जो शुरू हुआ था ये 2023 के पीरियड में शुरू हुआ था, लेकिन ये अभी भी मौजूद है। ये खत्म होने से पहले जैसे मैंने बताया क्या 31 जनवरी 2024 तक चलेगा ये। uTerra में निवेश करें और कंपनी के नेट प्रॉफिट का 55% तक आप मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि 55% तक आप मुनाफा हासिल कर सकते हो।
तो आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत बहुत महत्व रखता है कि क्या आपको मेरा प्रेजेंटेशन पसंद आया, मेरी सारी इसमें एक्सप्लेनेशन आपको कैसी लगी, क्या आपको कोई दिक्कत आ रही है, नहीं आ रही है, आप सारा ये फीडबैक फॉर्म फिल करने के जरिए से आप दे सकते हो। और इसमें जो एक अनोखा और सुनहरा मौका आप लोगों के सामने हम लेकर आ रहे हैं, इसमें भरपूर तरीके से इसमें योगदान दीजिए, सहयोग दीजिए, निवेश करिए और अपनी जिंदगी को और अपने आने वाली पीढ़ियों की जिंदगी को बेहतर बनाने की पूरी पूरी कोशिश करें। तो इस फॉर्म को भरने के लिए स्कैन करें जो आपको विशेष एक्सेस प्रदान करता है। ये कहने का मतलब है अगर आप ये बार क्यूआर कोड को अगर आप स्कैन करके एक फॉर्म आपके सामने आएगा, उसको फिल करते हैं तो आपको एक स्पेशल गिफ्ट हासिल करने का मौका मिलेगा। लेकिन एक है चीज है या फिर क्या बोल सकते हैं, इसमें एक बात जो है, ये फॉर्म फिल करने पे आपको सिर्फ एक बार ही इसका गिफ्ट या फिर इसका फायदा उठाने का मौका मिलेगा। ये फॉर्म अगर आप बार बार फिल करोगे तो आपको बार बार वो गिफ्ट नहीं मिलेगा, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। तो ये है हमारा uTerra को। अगर आपको ज्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप यहाँ पे दिए गए हुए संपर्क करने वाले डिटेल्स पे आप कॉल कर सकते हैं या फिर ईमेल के जरिए से आप ईमेल भेज के आप इसमें ज्यादा से ज्यादा डिटेल भी हासिल कर सकते हैं। ये जो है मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से लेकर शुक्रवार तक सुबह आठ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक खुला रहता है। ये हमारा संपर्क का नंबर है, इस पे कॉल कर सकते हैं या फिर info at the rate uTerra hyphen S W C dot com पे आप मेल भेज के भी आप जानकारी हासिल कर सकते हैं या फिर आप हमसे सोशल मीडिया के जरिए से भी जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम, INSTAGRAM या फिर वीके। SKY world कम्युनिटी का हमारा एक स्लोगन है, we create the future and finance it. कहने का मतलब है हम भविष्य बनाने में आपकी मदद करेंगे और उसको आर्थिक सुरक्षा देने की भी हम पूरी पूरी कोशिश करते हैं। हम किसी का भविष्य नहीं बनाते हैं, बनाने वाला तो ऊपर है, बस हम सहयोग दे सकते हैं। जैसे कि आप हमारे प्रोजेक्ट या फिर प्रोडक्ट को सहयोग या फिर योगदान दे सकते हैं, उसी तरीके से हम छोटा सा एक, एक कोशिश करते हैं कि आपकी जिंदगी बेहतर बन जाए। Invest in high demand and eco friendly production technology with high percentage of profit. कहने का मतलब है ऐसे प्रोडक्ट में निवेश करिए जो कि मार्केट में बहुत ही ज्यादा इसकी डिमांड है और साथ ही साथ एक इको फ्रेंडली है जो कि पर्यावरण के लिए बहुत ही ज्यादा सुरक्षित है और आने वाली पीढ़ी के लिए भी बहुत ही ज्यादा एक सुरक्षित प्रोडक्ट है जो कि बहुत ही हाई लेवल का मुनाफा देने की क्षमता रखता है। ये है मेरी अपलाइन मैनेजर और मैं india के क्यूरेटर और रिस्पॉन्सिबल मिस कैट जेकब्स, और ये टॉप एक्सपर्ट भी हैं SKY world कम्युनिटी में और india के क्यूरेटर और रिस्पॉन्सिबल भी हैं। और ये रहा, जैसे कि मैंने आपको तो पता है, स्पीकर और लीडर के तौर पे मैं आप लोगों के सामने दो ढाई साल से आ रहा हूँ, लेकिन मुझे बहुत खुशी है कि मैंने क्लाइंट के तौर पे यहाँ पे सफर शुरू किया था। आज मैं आप लोगों के सामने एक स्पीकर और लीडर की हैसियत से बैठा हुआ हूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू और शब्बा खैर, गुड नाइट।
शुभ रात्रि। अगर आपको india से कुछ मदद चाहिए तो आप india@skyway.capital पे भी मेल भेज के वहाँ से भी डिटेल हासिल कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे दिए गए हुए इंटरनेशनल व्हाट्सएप नंबर पे भी आप जानकारी हासिल कर सकते हैं, यहाँ पे मेल मैसेज करके, व्हाट्सएप करके, या फिर सोशल मीडिया पे एस डब्ल्यू सी india का हमारा एक सोशल पेज है, वहाँ पे भी जाके आप यहाँ पे आ, हमारे इस पेज पे सारे अपडेट्स आपको आ जाते हैं, वहाँ पे भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, शब खैर, good night, thank you very much.